अंजना मुजफ्फरपुर बिहार से आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। ये सीड कुछ मैं कल फूलने के लिए, पानी में फूलने के लिए डाली थी, जो आज मैं इसको सीड को मिट्टी में डाल दूँगी। ये मेरा पहले से मिट्टी बना के मैं इसमें रखे हुई हूँ। इसमें थोड़ा सा मैं पानी डाल दूँगी। इसमें मैं पानी डाल दी और मैं एक सीड बीच में डालूँगी और साइड साइड जितने सारे सीड हैं इसको डाल दूँगी। मैं साइड में इसलिए डाल रही हूँ कि ये अभी मेरे पास मिट्टी बना हुआ नहीं है। ये अगर ये बीच वाला निकल जाता है तो मैं साइड वाले को रिपोर्टिंग दूसरे पॉट में कर लूँगी। सीड बहुत अंदर नहीं जाना चाहिए, एक इंच अंदर इसको आप उंगली के सहायता से डाल दीजिए और सारे सीड को ढक दीजिए। थोड़ा सा नीचा होना चाहिए, नहीं तो गिलहरी या चूहिया आके भी इसको खा जाती है। तो एक इंच नीचा जाना चाहिए, ज़्यादा नीचा नहीं जाना चाहिए। और मेरे पास करेला का एक करेला और लौकी का Seeds बच गया, उसको मैं इसमें करेले का सीड डाल दूँगी। दूर दूर पे डाल दे रहे हैं, रिपोर्टिंग करने में वैसे आसान रहेगा। जब मैं मिट्टी बनाऊंगी तो सारे में इसको रिपोर्टिंग कर लूँगी। फ्रेंड्स, आप भी लगा रहे हैं तो अब Seeds डालने का समय आ गया है। वैसे मेरे यहाँ बहुत ठंड है, फिर भी मैं डाल दी हूँ। जो निकला तो निकला, नहीं निकला तो कोई बात नहीं है। और मैं ये तीन पॉट में जो प्याज डाली थी, प्याज का मिट्टी कभी सूखा नहीं रहना चाहिए, हमेशा वो मॉइस्ट रहना चाहिए। इसमें है और दो मेरा सूख गया था, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल दीजिए। फ्रेंड्स, ये जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you. Film.